Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।
माँ लखना को नमन करता हूँ, बड़े बुजुर्गों को प्रणाम, बच्चों को ढेर सारा प्यार। क्या असर होने वाला है 2023 में राहु का वृषभ लग्न और वृषभ राशि वालों पर? अगर आपकी लग्न वृषभ है तो भी आपको ये वीडियो सुनना है, अगर आपकी चंद्र राशि वृषभ है, टॉरस है, तो भी आपको ये सुनना है। क्या असर होगा आप पर, राहु क्या असर दे रहा है 2023 पर, डिटेल में बताएंगे, नौकरी से लेकर उपाय तक सब, तो बने रहिएगा और हमेशा की तरह शेयर, सब्सक्राइब, लाइक जरूर करिएगा इस चैनल को। तो बात सबसे पहले वृषभ राशि की। भाई आपकी कुंडली से, आपकी लग्न से, आपकी चंद्र राशि से बारहवें भाव पे होंगे 30 अक्टूबर तक, क्योंकि मेष राशि में अभी राहु हैं और केतु तुला राशि में 30 अक्टूबर तक बने रहेंगे। उसके बाद मीन में और कन्या में हो जाएंगे। मीन में राहु, कन्या में केतु, आपके ग्यारहवें भाव पे। लेकिन 10 महीने बड़े होते हैं, 2 महीने तो फिर भी कट जाएंगे। तो भाई अगर बात करें ओवरऑल इम्पैक्ट की, थोड़ा मानसिक तनाव वृषभ वालों को दे सकता है, थोड़े स्वास्थ्य के इश्यूज दे सकता है, छोटी मोटी परेशानियां दे सकता है, उन पर ख्याल रखना। अब आते हैं मुद्दे पर, नौकरी व्यवसाय पर। तो नौकरी व्यवसाय की बात करें, अधिकारी वर्ग रुष्ट रह सकता है, खफा रह सकता है, नाराज रह सकता है, इसलिए अपने रिलेशनशिप उनसे बेटर करने की कोशिश करिएगा। प्रमोशन, पद, कोई उच्च पद रुक सकता है कुछ समय के लिए, मन उसकी वजह से व्यथित हो सकता है, परेशान हो सकते हैं। आपको उम्मीद थी कि इस क्वार्टर में प्रमोशन मिल जाएगा या इस मंथ में मिल जाएगा, नहीं मिला, पता चला मिड ईयर या अगले क्वार्टर में चला गया, इसका ख्याल रखिएगा। नौकरी बदलने की कोशिश कर रहे हैं, वहां पर भी थोड़ा सा दबाव रहेगा, आसानी से नहीं बदलेगी, फोकस रखिएगा। उसी के साथ साथ खास तौर से शत्रु पक्ष के लिए गुड न्यूज़ है, वो खत्म होगा। कोई भी शत्रु आप पर हावी नहीं हो सकता, कोई भी शत्रु आपको परेशान नहीं कर सकता, यहाँ ये गुड न्यूज़ है। नौकरी के लिए शुभ परिवर्तन की बात करूं तो भाई खासा शुभ हो जाएगा फरवरी से लेकर जुलाई के बीच, यहाँ पे परिवर्तन काफी लाभकारी रहने वाला है। धन के मामले की बात, अब आर्थिक पक्ष की बात आपके, तो क्या रहेगा आर्थिक पक्ष? आर्थिक पक्ष खर्चे बहुत बढ़ रहे हैं, लग्जरी में बहुत पैसा खर्च कर रहे हैं, वोमेन वाइन पर पैसा बहुत खर्च कर रहे हैं, उस पर भी ध्यान रखना है, कंट्रोल रखना है, नहीं तो सिचुएशन आउट ऑफ रीच चली जाएगी, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
तो इसलिए इनका ख्याल रखें वृषभ वाली राशि वाले। धन हानि के संकेत हैं, धन चोरी होने के संकेत हैं, कर्ज लेन देन आसानी से चुकेगा नहीं अगर लिया हुआ है, और दिया हुआ है तो आसानी से वापस नहीं लौटेगा। इस पर भी इसलिए फोकस रखिएगा। कर्ज लेन देन से 2023 में टोटल बचना है आपको, जाना ही नहीं है उस रास्ते जो आपके लिए लिखा नहीं है। अब बात पारिवारिक जीवन की। पारिवारिक जीवन में स्थितियां गंभीर बन रही हैं, रिश्तों में तनाव, डिवोर्स जैसी स्थितियां, अलगाव, सेपरेशन जैसी स्थितियां बनती दिख रही हैं। क्यों? बारहवें का राहु कहीं ना कहीं भटकाव, बहकाव, छलावा है, दिखावा है, बहकावा है, जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, राहु वो देता है। तो आप पता चला एक अच्छी हैप्पीली मैरिड लाइफ में, लेकिन उसे छोड़ के आप कहीं और फोकस कर रहे हैं। उस तरह की स्थितियां बनेंगी जो कि घातक होंगी, हितकारी बिल्कुल नहीं कही जा सकती। ऐसी स्थितियों से दूर रहिएगा। तनाव की स्थिति, सेपरेशन की स्थिति, डिवोर्स की स्थिति दिखती है। अब बात करें लव अफेयर्स की। राइट पार्टनर से राइट टाइम पे मैरिज करने वाले ही मेरे हिसाब से सब कहीं ना कहीं अच्छी राइट लाइफ जीते हैं। वो नहीं हो रही है इस साल, अक्टूबर तक चैलेंजेस रहेंगे। तो अगर राइट पार्टनर मिल गया चुका था पहले इस साल के तो, तो ठीक है, मैरिज कर लीजिएगा। इस साल पे मिला है तो 10 बार उसको टटोल लीजिएगा, तलाश लीजिएगा, समझ लीजिएगा, समझा लीजिएगा, फिर मैरिज करिएगा। अब बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। घुटनों की समस्या, सरदर्द की समस्या, जोड़ों की समस्या, थ्रोट की प्रॉब्लम परेशान इस साल करेगी, फोकस रखना है। इनके अलावा इनके इतर स्वास्थ्य हालांकि बेहतर दिखता है। अब क्या ऐसे उपाय दें जिससे छोटी मोटी प्रॉब्लम जो वृषभ वाली को है, वृषभ राशि वृषभ लग्न वालों को खत्म हो जाए? तो भाई पीपल के पेड़ पे दूध शुक्रवार शनिवार जरूर चढ़ाइए, लाभ मिलेगा। उसी के साथ साथ बुधवार के दिन कबूतरों को बाजरा खिलाएं, लाभ मिलेगा। 22 अप्रैल जब बृहस्पति राहु का मिलन हो जाएगा, आपके बारहवें भाव पे गुरु चांडाल योग बन जाएगा, तब से हर बृहस्पतिवार नारायण कवच पढ़ें, पूरे साल लाभ मिलेगा। ये छोटे छोटे उपाय कर लिए तो बड़े बड़े लाभ मिलेंगे। अगली राशि मिथुन लेके आ रहा हूँ, साल 2023 का राहु का असर डिटेल में बताऊंगा, तो नजरें बनाए रखिएगा, शेयर सब्सक्राइब लाइक करिएगा। आज के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। प्रतीक भट्ट का बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, astro Tak, नो योर फेट।